नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk Tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है उत्तराखंड रिवीजन सीरीज़, जिसमें हम परीक्षा वाणी का जो पहला चैप्टर है वह चैप्टर जिसमें आपकी पूरी परीक्षा वाणी का सार दिया गया है, उसी चैप्टर के जो वन लाइनर हैं उनको हम यहाँ पे क्वेश्चन की फॉर्म में कवर कर रहे हैं। इस सीरीज़ के प्रत्येक वीडियो में हम 100 क्वेश्चंस को कवर करते हैं। अभी तक पाँच वीडियो में 500 क्वेश्चन कर चुके हैं। आज हमारा इस सीरीज़ का ये छठा वीडियो है। तो अगर आपने अभी तक प्रीवियस वीडियो नहीं देखे, आप प्लेलिस्ट में जाके उनको देख सकते हैं। आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, क्योंकि यहाँ पर हम आज के वीडियो में उत्तराखंड के वनों से संबंधित प्रश्न देखेंगे, औषधियों से संबंधी, बुग्याल और जो हमारे राष्ट्रीय उद्यान हैं उनसे संबंधित प्रश्न आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, प्रदेश स्तर पर सर्वाधिक और सबसे कम वन क्षेत्रफल वाले जिले कौन से हैं? इसका सही आंसर है, सबसे ज़्यादा वन क्षेत्रफल वाला जिला अगर हम बात करें तो वो है पौड़ी, और सबसे कम की बात करें तो वो है उधम सिंह नगर। ये डाटा ऑफिशियल जो रिपोर्ट आई थी सोलहवीं वन रिपोर्ट, वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। परीक्षा वाणी में इससे काफ़ी अलग दिया है, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप इसी डाटा को याद करें जो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, क्योंकि ऑफिशियल रिपोर्ट में आपको यही डाटा देखने को मिलेगा। ठीक है, तो सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जिला है पौड़ी, सबसे कम है उधम सिंह नगर। और मैंने बात करी सोलहवीं वन रिपोर्ट की, तो पहले के पेपर में, एक किसी पेपर में आपको पंद्रहवीं वन रिपोर्ट की डेट सहित पूछी गई थी कि वह रिपोर्ट कब जारी की गई। आपको सोलहवीं वन रिपोर्ट की भी डेट याद रखनी है, 30 दिसंबर 2019 को सोलहवीं वन रिपोर्ट जारी की गई थी। ठीक है, वन रिपोर्ट को कौन जारी करता है? तो जो भारतीय वन सर्वेक्षण है, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया, जिसका मुख्यालय देहरादून में है, उसके द्वारा यह द्विवार्षिक रिपोर्ट है जो कि हर दो साल में जारी की जाती है। ठीक है, पहली बार इस रिपोर्ट को उन्नीस सौ सत्तासी में जारी किया गया था। ये कुछ बातें थी, आपको ध्यान रखनी है। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाले चार जिले घटते क्रम में कौन से हैं? अभी हमने ऊपर सबसे ज़्यादा सबसे कम देखा, अब देखिए सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल वाले वन क्षेत्रफल वाले चार जिले कौन-कौन से हैं। सबसे पहले आता है पौड़ी, फिर आता है नैनीताल, फिर आता है उत्तरकाशी और फिर आता है चमोली। ठीक है, ये आपके घटते हुए क्रम में है। अगला क्वेश्चन है, सबसे कम वन क्षेत्रफल वाले चार जिले बढ़ते क्रम में कौन से हैं? तो सबसे कम वन क्षेत्रफल कौन से जनपद में है? हमने ऊपर पढ़ा उधम सिंह नगर, उसके बाद हरिद्वार है, उसके बाद रुद्रप्रयाग और फिर आता है चौथे नंबर पे चंपावत। ये आपके सबसे कम वन क्षेत्रफल वाले जिले हैं। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है, देखिए दो रिपोर्ट हमारे पास है, एक पंद्रहवीं वन रिपोर्ट, एक सोलहवीं वन रिपोर्ट।
पंद्रहवीं वन रिपोर्ट और सोलहवीं वन रिपोर्ट से आपको एक पॉइंट याद रखना है कि इन दो सालों में कितने जिलों में वन क्षेत्रफल बढ़ा और कितने जिलों में वन क्षेत्रफल घटा, ठीक है। तो 10 जिलों में वन क्षेत्रफल बढ़ा और 3 जिलों में वन क्षेत्रफल घटा, ठीक है। कौन कौन से हैं वो 3 जिले? तो देखिए सबसे ज्यादा जो वन क्षेत्रफल घटा है वो आपके नैनीताल में घटा है, ठीक है। सबसे ज्यादा कहाँ घटा? नैनीताल में, और फिर घटा उधम सिंह नगर में, और फिर घटा हरिद्वार में, ठीक है। इन तीनों जिलों में वन क्षेत्रफल में गिरावट आई है दो सालों में, बाकी अदर 10 जिलों में बढ़ोतरी हुई है। प्रश्न बनता है सबसे ज्यादा बढ़ोतरी कहां पर हुई है, तब आप बताएंगे उत्तरकाशी, ठीक है। इन दो सालों में यानी कि 15वीं और 16वीं रिपोर्ट के आने के बीच में सबसे ज्यादा वन क्षेत्रफल कौन से जनपद में बढ़ा, तो सबसे ज्यादा आपका बढ़ा उत्तरकाशी में, फिर बढ़ा देहरादून में और फिर बढ़ा पिथौरागढ़ में। तो ये कुछ एक्स्ट्रा बातें हैं जो आपको याद करनी है, मैंने आपको यहाँ पे पूरा डिटेल में इसको बताया। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न है सर्वाधिक और सबसे कम वन प्रतिशत वाले जिले कौन से हैं। ऊपर हमने क्षेत्रफल के आधार पर देखा, अब हम वन प्रतिशत के आधार पर देखते हैं। सबसे ज़्यादा वन प्रतिशत आपका नैनीताल में है जो कि लगभग 70 प्रतिशत के करीब है, ठीक है, 71.55% है। और सबसे कम वन प्रतिशत की बात करें तो ये आपका उधम सिंह नगर है, यानी कि एरिया वाइज सबसे ज़्यादा पौड़ी है और परसेंटेज वाइज नैनीताल है, जबकि अगर सबसे कम की बात करें तो दोनों में ही उधम सिंह नगर नंबर वन है। अगला प्रश्न है सर्वाधिक वन प्रतिशत वाले चार जिले कौन से हैं। तो सबसे ज़्यादा वन प्रतिशत वाले चार जिले हैं, सबसे पहला है नैनीताल, फिर है आपका चंपावत, फिर है पौड़ी और फिर है रुद्रप्रयाग। इसी प्रकार अगर हम सबसे कम वन प्रतिशत वाले जिलों को देखें जिनका वन प्रतिशत सबसे कम है चार जिले, तो सबसे कम उधम सिंह नगर, फिर हरिद्वार, पिथौरागढ़ और फिर चमोली, ठीक है। अगला क्वेश्चन है राज्य के कुल वन का गढ़वाल और कुमाऊं मंडल में भाग क्रमशः कितना है। तो राज्य का लगभग तिरसठ प्रतिशत जो वन है वो आपके गढ़वाल में देखने को मिलते हैं, लगभग सैंतीस प्रतिशत वन आपके कुमाऊं में देखने को मिलते हैं, ठीक है। या फिर आप इसको ऐसे में याद रखें लगभग इकसठ परसेंट और थर्टी नाइन परसेंट के करीब आप कुमाऊं में याद करें, जो ऑफिशियल डाटा है, ठीक है। अगला प्रश्न है सर्वाधिक वन भूमि वाली नदियां कौन सी हैं। तो सर्वाधिक वन भूमि वाली नदियां जो हैं आपकी ये है टोंस नदी सबसे पहले, दूसरे पे आती है कोसी और फिर आती है यमुना नदी, ठीक है। नेक्स्ट है ऐसे वन जिनके संसाधनों का दोहन नहीं के बराबर होता है क्या कहलाते हैं। तो ऐसे वन उत्तराखंड में जिनके संसाधनों का दोहन बिल्कुल भी नहीं होता या होता भी है तो ना के बराबर होता है, ऐसे वनों को देववन कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है राज्य में पौधरोपण नीति कब लागू की गई थी। तो सही आंसर है 6 जून 2006 को उत्तराखंड के अंदर पौधरोपण नीति लागू की गई और ऐसी नीति लागू करने वाला उत्तराखंड देश का पहला राज्य था, ठीक है। यानी कि देश में पहली बार पौधरोपण नीति कहां लागू की गई? हमारे उत्तराखंड में। कब की गई? 6 जून 2006 को। कुछ जगह पर, कुछ किताबों में, कुछ जगह पर यह 6 जनवरी 2006 दिया गया है, आप इसको।
रॉन्ग मान के चले, 6 जून इसका सही आंसर है, ठीक है। अगला प्रश्न है, वानिकी कार्यों के संपादन हेतु सोसाइटी मोड में कैंपा परियोजना गठित की गई। तो कैंपा परियोजना का गठन कब किया गया, ये कब चलाई गई? ये चलाई गई आपके 2010-11 में, ठीक है। नेक्स्ट है, हमारा स्कूल हमारा धन योजना कब चलाई गई? तो हमारा स्कूल हमारा वन होगा मेरे ख्याल से ये, ठीक है। तो इसको आप करेक्ट कर देना, हमारा स्कूल हमारा वन योजना ये कब चलाई गई? ये चलाई गई आपके 2015-16 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, श्रीदेव सुमन की याद में प्रतिवर्ष वृक्षारोपण कब किया जाता है? तो देखिए, श्रीदेव सुमन की स्मृति में प्रतिवर्ष जो वृक्षारोपण होता है ये उस तिथि को होता है जब वे शहीद हुए थे, 25 जुलाई को, ठीक है। आपको पता है श्रीदेव सुमन चौरासी दिन के इन्होंने भूख हड़ताल करी थी, अनशन पे बैठे थे और उसके बाद ये शहीद हो गए थे। तो उन्नीस सौ चौवालीस में ये शहीद हुए थे और उसी दिन की स्मृति में, 25 जुलाई की स्मृति में यहाँ पे हम कौन सा दिन मनाते हैं? वृक्षारोपण यहाँ पे किया जाता है, ठीक है। अगला है, राज्य में भूतपूर्व सैनिकों को रोजगार देने, वनीकरण करने और वनों की सुरक्षा हेतु इको टास्क फोर्स का गठन कब किया गया था? तो देखिए, भूतपूर्व सैनिकों को लेकर एक टास्क फोर्स बनाई गई, इको टास्क फोर्स, इसका गठन किया गया वर्ष 2008-2009 में। अगला है, राज्य में वनाग्नि का काल माना जाता है। तो राज्य में जो वनाग्नि का काल माना जाता है यह 15 फरवरी से 15 जून के मध्य में माना जाता है, ठीक है। यानी कि इस अवधि के दौरान राज्यों में जो आग लगने का खतरा होता है वो सबसे ज़्यादा होता है। अगला है, 2007 से अब तक सर्वाधिक क्षेत्रफल में वन जलने वाला वर्ष कौन सा रहा? तो 2007 के बाद से जो सबसे ज़्यादा, जिस साल में सबसे ज़्यादा वन जले वो कौन सा साल था? वो था आपका वर्ष 2016। अगला प्रश्न है, देश के प्रथम वन महाविद्यालय की स्थापना कब की गई? तो देखिए, जो देश का पहला वन महाविद्यालय था इसकी स्थापना 1878 में की गई थी, ठीक है। 1878 में जो डिट्रस ब्रैंडिस थे, जो कि भारत के प्रथम वन महानिरीक्षक बने थे, उनकी सलाह पर देहरादून के अंदर एक फॉरेस्ट स्कूल ऑफ देहरादून के नाम से इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष फॉरेस्ट स्कूल का नाम बदलकर इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट किया गया? देखिए, 1878 में इसकी स्थापना हो जाती है फॉरेस्ट स्कूल ऑफ देहरादून के नाम से। अठारह सौ चौरासी में इसका नाम बदलकर कर दिया जाता है इंपीरियल फॉरेस्ट स्कूल और 1906 में इसका नाम इंपीरियल फॉरेस्ट स्कूल की जगह इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कर दिया जाता है, यानी कि एफआरआई इसका नाम कर दिया जाता है, ठीक है। कब? 1906 में। अगला है, इंडियन फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट को डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा कब दिया गया? तो ये दर्जा इसको दिया गया उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है। अगला प्रश्न है, एल्पाइन घास के मैदानों को क्या कहा जाता है? तो जो एल्पाइन घास के मैदान हैं इनको उत्तराखंड में बुग्याल, पयार, मीडो, एल्पाइन पास्चर आदि के नाम से जाना जाता है, यानी कि जो घास के मैदान होते हैं उन्हें, ठीक है। कुल्लू में इनको थच कहते हैं और कश्मीर में इनको मर्ग कहा जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल में राज्य का सबसे बड़ा बुग्याल कौन सा है? तो क्षेत्रफल के आधार पर अगर हम बात करें तो सबसे बड़ा बुग्याल है बेदनी बुग्याल, ठीक है। और ये कहाँ है आपका? ये चमोली जनपद में स्थित है। भ्यूंडार घाटी में स्थित फूलों की घाटी बुग्याल की खोज किसने करी थी? तो फूलों की घाटी जो ये है इसकी खोज किसने करी थी? फ्रैंक स्माइथ ने करी थी 1931 में, ठीक है। कॉमेट पर्वत पे आरोहण करके ये वापस लौट रहा था और वापस लौटते हुए ये रास्ता भूल कर कहाँ पहुंच गया था? फूलों की घाटी में। इसके साथ इसका एक और साथी था, साथी का नाम कई बार पूछा जाता है, कई बार मैं पहले भी बता चुका हूं, होल्सवर्थ इसके साथ इसका एक साथी था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, फूलों की घाटी का नाम फूलों की घाटी स्माइथ की किस पुस्तक के कारण पड़ा? तो देखिए जो फूलों की घाटी का नाम पड़ा, जब फ्रैंक स्माइथ फूलों की घाटी में गया तो उसने फूलों की घाटी के ऊपर एक किताब लिखी जिसका नाम था द वैली ऑफ फ्लावर्स, ठीक है। और वहीं से इसका नाम क्या पड़ा? फूलों की घाटी पड़ा। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको यहाँ पे याद करना है कि फ्रैंक स्माइथ ने फूलों की घाटी की जो सुंदरता थी वहां पे की प्राकृतिक सुंदरता, उसकी तुलना किस देश की प्राकृतिक सुंदरता से करी? तो याद रखना आयरलैंड के प्राकृतिक सुंदरता से करी थी, ठीक है। किस देश से उसने फूलों की घाटी की तुलना की थी? आयरलैंड से करी थी। अगला है, फूलों की घाटी में लगभग कितने प्रकार के फूल मिलते हैं? तो फूलों की घाटी में लगभग 500 प्रकार के फूल यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अगला है, फूलों की घाटी में फूल खिलने का समय क्या है? तो फूलों की घाटी में फूल खिलने का जो समय है ये है आपका जुलाई से अक्टूबर के मध्य में। वैसे जनरली जुलाई से सितंबर ही आपको देखने को मिलेगा, जुलाई से सितंबर या अक्टूबर आप इसको याद करें, ठीक है। नॉर्मली अगर आपको पूछा भी जाएगा तो जुलाई से सितंबर ही इसका सही आंसर है। अगला है, द्वितीय फूलों की घाटी चिनाब घाटी कहाँ स्थित है? तो दूसरी फूलों की घाटी के रूप में प्रसिद्ध है चिनाब घाटी और ये आपके पैनखंडा चमोली जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है, कौन सा बुग्याल नंदा देवी, कामेट, माणा, द्रोणगिरी, नीलकंठ, हाथी, गौरी आदि पर्वतों से घिरा है? इन सभी पर्वतों से घिरा है हमारा औली बुग्याल, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, औली बुग्याल कहाँ है? चमोली में है। अगला है, किस बुग्याल से हिमालय का सबसे भव्य दर्शन होता है? तो कौन सा ऐसा बुग्याल है जहां से हिमालय का सबसे भव्य दर्शन होता है? तो इसका सही आंसर है बगजी बुग्याल, ठीक है। किस बुग्याल को वेदों का प्रणयन स्थल माना जाता है? तो वेदों का प्रणयन स्थल यानी कि कौन सा ऐसा बुग्याल है जहां ऐसा माना जाता है कि वेदों की रचना यहीं पर होती है? सही आंसर है बेदनी बुग्याल, ठीक है। वेदों की रचना हुई इसीलिए नाम क्या पड़ा? बेदनी बुग्याल पड़ा। कहां पर है? चमोली में है और ये बुग्याल अपनी मखमली घास के लिए भी काफी प्रसिद्ध है। अगला है, किस बुग्याल में शीतकाल में स्कीइंग परीक्षण केंद्र, स्कीइंग परीक्षण दिया जाता है? तो कौन सा ऐसा बुग्याल है जहां पे शीतकाल में स्कीइंग का परीक्षण दिया जाता है? सही आंसर है दयरा बुग्याल। दयरा बुग्याल ये जो है आपके उत्तरकाशी जनपद में स्थित है, ठीक है। और दयरा बुग्याल को फेमस करने का श्रेय यानी कि इसको मानचित्र पर लाने का श्रेय किसको दिया जाता है? ये दिया जाता है चंद्रप्रभा ऐतवाल को, ठीक है। चंद्रप्रभा ऐतवाल को माउंटेन गोट के नाम से भी जाना जाता है।
अगला प्रश्न है, किस बुग्याल के पास से भागीरथी की सहायक नदी इंद्रावती निकलती है? तो भागीरथी की एक सहायक नदी है इंद्रावती, ये आती है हरुनता बुग्याल से, ठीक है। हरुनता बुग्याल कहाँ है? ये आपके उत्तरकाशी जिले में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चर्थी बुग्याल कहाँ स्थित है? तो चर्थी बुग्याल ये आपके पिथौरागढ़ में छिपलाकोट जो है वहाँ के उसके नज़दीक ये स्थित है, ठीक है। जनपद पूछेगा, जनपद कौन सा है? पिथौरागढ़ जनपद में ये स्थित है। अगला प्रश्न है, गुलाबी कांठा बुग्याल कहाँ स्थित है? तो देखिए गुलाबी कांठा बुग्याल ये हनुमान चट्टी के निकट स्थित है उत्तरकाशी जनपद में। बुग्यालों में डोरवा पहने चरवाहों को क्या कहा जाता है? डोरवा यानी कि जो उनके पारंपरिक वस्त्र हैं उनके लिए, ठीक है। तो ऐसे पहने जो चरवाहे होते हैं उनको पालसी, वालछ या बकरखाल या लवड़िया इनको कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चरक संहिता में उत्तराखंड भू क्षेत्र को क्या कहा गया है? तो चरक संहिता में उत्तराखंड भू क्षेत्र को या उत्तराखंड के लिए वानस्पतिक बगीचा शब्द का प्रयोग किया गया है। तो ये आपको याद करना है, ठीक है, कि चरक संहिता में उत्तराखंड को क्या कहा गया है? उत्तराखंड को कहा गया है वानस्पतिक बगीचा। नेक्स्ट है, चरक संहिता में हिमालय को क्या कहा गया है? तो हिमालय के लिए हिमवान औषधि भूमि नाम शब्द का प्रयोग किया गया है चरक संहिता में, ठीक है। अगला प्रश्न है, राज्य में कितने प्रकार के औषधीय पौधे पाए जाते हैं? तो राज्य के अंदर लगभग 500 प्रकार की जो हमारे औषधीय पौधे होते हैं, जिनमें आपकी सारी जो जड़ी बूटियां हैं वो सब आ जाते हैं, उनमें पाया जाता है, ठीक है, लगभग 500 प्रकार के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में सर्वप्रथम किस औषधीय पौधे की खेती शुरू की गई थी? तो उत्तराखंड में सबसे पहले कौन से औषधीय पौधे की खेती शुरू की गई? ये की गई बेलाडोना की खेती 1903 में कुमाऊं क्षेत्र में ये खेती की गई थी, ठीक है। और फ्रेंड्स ऊपर जो हमने क्वेश्चन देखा था क्वेश्चन नंबर 512 यानी कि 512 वाला, जो कि प्रश्न था आपका कि हमारा स्कूल हमारा धन, वो धन ही है, ठीक है, हमारा स्कूल हमारा धन वो धन ही है, उसको वही सही है जो हमने ऊपर देखा 2015-16 में वो योजना शुरू की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट है, जड़ी बूटियों के संग्रहण का कार्य सर्वप्रथम सहकारिता विभाग द्वारा कब शुरू किया गया? तो जड़ी बूटियों के संग्रहण का कार्य सहकारिता विभाग ने 1972 में शुरू किया, ठीक है। सहकारिता विभाग द्वारा 1972 में एक योजना शुरू की गई, जड़ी बूटी विकास योजना, उसी के तहत इनका संग्रहण किया गया। नेक्स्ट है, जड़ी बूटियों के संरक्षण एवं संग्रहण के लिए जिलेवार भेषज सहकारी संघों की स्थापना कब की गई? तो जिलेवार भेषज सहकारी संघों की स्थापना 1980 में की गई थी। नेक्स्ट है, जड़ी बूटी क्लस्टर स्थापित किए गए हैं। तो जड़ी बूटी क्लस्टर कहाँ पर स्थापित किए गए हैं? तो मोहनरी और देघाट अल्मोड़ा में दो जगहों पर, इसके अलावा जयरीखाल पौड़ी में किया गया है और जोशीमठ चमोली में भी जो जड़ी बूटी क्लस्टर है इनकी स्थापना की गई है। नेक्स्ट है, वन प्रबंधन अधिनियम 1982 के तहत कितने जड़ी बूटियों को प्रतिबंधित किया गया था? ये क्वेश्चन पेपर में पूछा जा चुका है और इसके तहत 114 जड़ी बूटियों को यहाँ पे प्रतिबंधित किया गया था, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद करना है।
नेक्स्ट है, राज्य को घोषित किया गया है। तो उत्तराखंड को क्या घोषित किया गया है? उत्तराखंड एक हर्बल स्टेट है, इसको हर्बल स्टेट घोषित किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट है, जड़ी बूटियों के विकास हेतु किसकी अध्यक्षता में औषधीय पादप बोर्ड का गठन किया गया? तो जो औषधीय पादप बोर्ड होता है, इसका जो अध्यक्ष होगा वो कौन होता है? मुख्यमंत्री होता है, उन्हीं की अध्यक्षता में इसका गठन किया गया था। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलेंगे, क्योंकि वनों से और इसके अलावा बुग्याल, औषधि, इनसे काफ़ी सारे प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। और रिवाइज हम यहाँ पे कर रहे हैं, सारे साथ में जो एक्स्ट्रा फैक्ट हैं वो भी मैं आपको वीडियो के दौरान जो जो याद आते हैं उनको मैं आपको बताता रहता हूँ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है, जड़ी बूटियों के विपणन को सुव्यवस्थित करने के लिए किन स्थानों पर जड़ी बूटी मंडियों की स्थापना की गई है? तो जड़ी बूटी मंडियों की स्थापना ऋषिकेश, टनकपुर और रामनगर में की गई है, यानी कि देहरादून, चंपावत और नैनीताल में की गई है, ठीक है, अगर जनपदवार पूछता है। अगला प्रश्न है, हर्बल गार्डन की स्थापना कहाँ की गई है? तो हर्बल गार्डन की स्थापना मुनि की रेती ऋषिकेश में की गई है। राज्य में सर्वाधिक वन किस ऊंचाई पर मिलते हैं? तो राज्य में सर्वाधिक जो वन पाए जाते हैं ये 1800 से 3000 मीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं। लगभग 28.8% वन इस हाइट पर पाए जाते हैं, जो कि राज्य में सर्वाधिक है। अगर पूछेगा सबसे कम वन कौन सी हाइट के ऊपर पाए जाते हैं, तो 3000 मीटर के ऊपर आपके केवल 7.5% वन पाए जाते हैं, जो कि सबसे कम है। अगला प्रश्न है आपका, राज्य के उपोष्ण कटिबंधीय वनों का प्रमुख वन कौन सा है? तो राज्य के जो उपोष्ण कटिबंधीय वन हैं इनका प्रमुख वृक्ष है आपका साल वृक्ष। अगला है, राज्य में उष्ण कटिबंधीय शुष्क वन पाए जाते हैं। 1500 मीटर से कम ऊंचाई पर राज्य के अंदर जो उष्ण कटिबंधीय शुष्क वन होते हैं ये पाए जाते हैं। ऐसे वन उन स्थानों पर पाए जाते हैं जहां पर वर्षा कम होती है, ठीक है। अगला है, 1500 मीटर की ऊंचाई वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। तो 1500 मीटर तक की ऊंचाई पर उष्ण कटिबंधीय आर्द्र पतझड़ वन पाए जाते हैं, ठीक है। कहाँ पे पाए जाते हैं? 1500 मीटर तक की ऊंचाई तक ये पाए जाते हैं। इन वनों को मानसूनी वन भी कहा जाता है, ठीक है। मानसूनी वन इसीलिए कहते हैं क्योंकि ये हर किस्म मानसून में यानी कि वर्ष में ये एक बार अपने जो इनके पत्ते होते हैं उनको ये गिरा देते हैं, ठीक है। और ऐसे वन उन क्षेत्रों में उगते हैं जहां पे वर्षा थोड़ी ज़्यादा होती है। तो एक पॉइंट आपको बस इतना ध्यान रखना है, उष्ण कटिबंधीय आर्द्र वन 1500 मीटर की ऊंचाई तक उगते हैं और साथ ही इन्हीं को हम मानसूनी वन भी कहते हैं। 900 से लेकर 1800 मीटर की ऊंचाई में पाए जाने वाले कोणधारी वनों का प्रमुख वृक्ष कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में पूछा जा चुका है। तो कोणधारी वनों का जो प्रमुख वृक्ष है वो है आपका चीड़ वृक्ष। कहाँ पाया जाता है? 900 से लेकर 1800 के मध्य में ये पाया जाता है, ठीक है।
अगला है, राज्य में 1800 से 2700 मीटर की ऊंचाई में पाए जाते हैं। तो 1800 से लेकर 2700 मीटर की ऊंचाई में पर्वतीय शीतोष्ण वन पाए जाते हैं। राज्य में टुंड्रा तुल्य वनस्पतियां पाई जाती हैं, तो 3600 मीटर के ऊपर और 4800 मीटर तक यहाँ पे टुंड्रा तुल्य वनस्पतियां यानी कि थोड़ी बहुत मात्रा में यहाँ पे वनस्पतियां पाई जाती हैं। 4800 के ऊपर बिल्कुल साफ होता है, ठीक है, वहाँ कुछ नहीं पाया जाता। अगला है, चीड़ से वह कौन सा पदार्थ प्राप्त होता है जिसका उपयोग बिरोजा व तारपीन बनाने में किया जाता है? तो देखिए, चीड़ के चीड़ से हमें लीसा प्राप्त होता है जिसका प्रयोग हम तारपीन बनाने में करते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन है आपके लिए, आप बताएंगे अंग्रेजों ने पहली बार जो लीसा कारखाना स्थापित किया था वो कहाँ पे किया था, और साथ ही लीसा निकालने की जो प्रोसेस शुरू की गई उत्तराखंड के अंदर वो पहली बार कब शुरू की गई। ये दोनों क्वेश्चन के आंसर आप मुझे बताएंगे कमेंट करके। इसका आंसर मैं आपको अभी आगे इसी वीडियो में बताऊंगा। अगला प्रश्न है, बांज वृक्ष की पूरे विश्व में कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? अगर आपको उस क्वेश्चन का आंसर पता है आप अभी उसको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, ठीक है। चलिए, बांज वृक्ष की पूरे विश्व में 40 प्रजातियां पाई जाती हैं। उत्तराखंड में बांज की 5 प्रजातियां पाई जाती हैं। दोनों क्वेश्चन आपको याद करने हैं। पूरी विश्व में पूछेगा 40 प्रजातियां, उत्तराखंड में पूछेगा केवल 5 प्रजातियां पाई जाती हैं, ठीक है। जो बांज वृक्ष है इसे उत्तराखंड का वरदान कहा जाता है, इसको शिव की जटा कहा जाता है, तो ये पॉइंट भी आपको याद करने हैं, ठीक है। उत्तराखंड का हरा सोना भी बांज वृक्ष को कहा जाता है। बांज का जो वैज्ञानिक नाम होता है यानी कि जो वनस्पतिक नाम होता है वो होता है कोवर्कस ल्यूकोटाइकोफोरा। ये किसका वैज्ञानिक नाम, वनस्पतिक नाम है? बांज वृक्ष का, ठीक है। नेक्स्ट है, बांज की कौन सी प्रजाति उत्तराखंड की पर्यावरण सुरक्षा व जनमानस की उपयोगिता की दृष्टि से अत्यधिक महत्वपूर्ण है? तो बांज वृक्ष की वो कौन सी प्रजाति है? देखिए, हमने बोला बांज वृक्ष की उत्तराखंड में पांच प्रजातियां पाई जाती हैं। कौन कौन सी? एक होते हैं आपके सफ़ेद बांज यहाँ पे पाए जाते हैं, हरा, भूरा, फलियांट और रियांस, ये बांस आपके यहाँ पे पाए जाते हैं। इनमें से जो सफ़ेद प्रजाति है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे उत्तराखंड के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, राज्य में सोना, इसको हरा सोना कर देना, तो राज्य में हरा सोना कहा जाता है बांज वृक्ष को। कोयला तथा कृषि यंत्र बनाने व पशुचारा हेतु उपयोगी सदाबहार वृक्ष है बांज वृक्ष। नेक्स्ट है, सबसे उत्तम इमारती लकड़ी व तेल निकालने हेतु उपयोगी है। तो सबसे उत्तम जो इमारती लकड़ी है और तेल निकालने के लिए जो उपयोगी पेड़ है हमारे पास वो है देवदार वृक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में अनुमानित कुल वृक्ष निधि में से सर्वाधिक अंश किसका है? तो देखिए, राज्य के अंदर जितने भी हमारे वन पाए जाते हैं या वृक्ष पाए जाते हैं उनमें सर्वाधिक वृक्ष चीड़ के पाए जाते हैं, इसके बाद साल के वृक्ष पाए जाते हैं और फिर बांज के वृक्ष पाए जाते हैं। तो ये क्रम आपको याद करना है।
नेक्स्ट है, टिहरी रियासत के विरुद्ध 1930 में चले रवाई या तिलाड़ी आंदोलन का उद्देश्य क्या था? तो देखिए, जो 1930 में टिहरी रियासत के विरुद्ध रवाई आंदोलन हुआ था उसका एक ही उद्देश्य था, नए वन कानूनों को समाप्त करना। नए वन कानूनों में इन्होंने जो किसान थे उनकी ज़मीनों को भी वन घोषित कर दिया था, उसी के विरोध में आंदोलन चल रहे थे, जिसके फलस्वरूप यह होता है कि तीस मई उन्नीस सौ तीस को जब ये अपनी सभा करते रहते हैं तिलाड़ी मैदान में, चक्रधर जुयाल वहां जाके गोलियां चलवा देता है तीस मई उन्नीस सौ तीस को, और इस घटना को उत्तराखंड का जलियांवाला बाग भी कहा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, तिलाड़ी आंदोलन से संबंधित किस तिथि को आज भी शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो तीस मई को मनाया जाता है, क्योंकि तिलाड़ी कांड भी कब होता है? तीस मई उन्नीस सौ तीस को होता है, और तीस मई को तिलाड़ी आंदोलन से संबंधित ये तिथि है, इसको हम शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है, अगला है, रेणी के वनों की अंधाधुंध कटाई के विरुद्ध गोपेश्वर में चिपको आंदोलन का सूत्रपात किसने किया था? तो गोपेश्वर में जो ये चिपको आंदोलन चला था, ठीक है, चिपको आंदोलन का सूत्रपात किया था चमोली के अंदर रेणी गांव में, ये किया था गौरा देवी ने। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। उन्नीस सौ चौहत्तर में जब वो वृक्ष काटने पहुंच गए थे जंगल में, इनके गाँवों में, और ये सभी महिलाएं पेड़ों से चिपक गई थी। ठीक है, नाइनटीन सेवेंटी फोर में। अगला है, किस आंदोलन का प्रारंभिक नारा हिमपुत्रियों की ललकार, वन नीति बदले सरकार, वन जागे वनवासी जागे ये था? तो किस आंदोलन का ये नारा था? ये नारा था चिपको आंदोलन का। अगला है, किन पर्यावरणविदों के नेतृत्व में चिपको आंदोलन को विस्तार मिला? तो चिपको आंदोलन को फेमस करने का जो श्रेय जाता है वो सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट को जाता है। ठीक है, इन दोनों का नाम आपको याद करना है, और अगर बाई चांस दोनों में से किसी एक का नाम पूछा जाए तो आप सुंदरलाल बहुगुणा के नाम को टिक करें। ठीक है, वैसे अगर पेपर में पूछा जाएगा तो दोनों में से एक ही का नाम आएगा फेमस करने के लिए, लेकिन अगर बाई चांस अगर दोनों का नाम आ जाता है तो आप फिर सुंदरलाल बहुगुणा को टिक करें। ठीक है, और अगर अदरवाइज अगर ऑप्शन में ए और बी दोनों ऑप्शन में होते हैं, आपको सेलेक्ट करने के लिए आता है कि उपयुक्त तो दोनों, तो फिर आप उपयुक्त दोनों टिक करें। ठीक है, सिर्फ वो कंडीशन तब है जब आपको दोनों में से किसी एक को चुनना पड़े। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय बचाओ देश बचाओ का नारा किसने दिया था? तो हिमालय बचाओ देश बचाओ का नारा सुंदरलाल बहुगुणा ने दिया था। नेक्स्ट है, डूंगा डूंगी पैंतोली वन आंदोलन किस वृक्ष किस वृक्ष के जंगलों की कटाई के विरुद्ध था? तो देखिए, जो ये डूंगी पैंतोली वन आंदोलन था ये बांज वृक्ष के कटान के विरुद्ध था और यह चमोली जिले में चलाया गया था। पौड़ी के उफरेखाल गांव में पानी की कमी दूर करने के लिए किसके नेतृत्व में पानी राखो आंदोलन चलाया गया था? तो पानी राखो आंदोलन कौन से गांव में चला? उफरेखाल गांव। कौन से जनपद में चला? पौड़ी में चला। क्यों चला? पानी की कमी को दूर करने के लिए। और किसके द्वारा चलाया गया? सच्चिदानंद भारती के द्वारा इस आंदोलन को चलाया गया। तो एक क्वेश्चन से कितने सारे क्वेश्चन आपके यहाँ पर बने।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सच्चिदानंद भारती ने किस संस्था की स्थापना कर वनों की अंधाधुंध कटाई को रुकवाया था? सही आंसर है दूधातोली लोक विकास संस्थान। ठीक है, सीधा प्रश्न बनता है, दूधातोली लोक विकास संस्थान की स्थापना किसने करी थी? सच्चिदानंद भारती ने 1964 में। वृक्षों की कटाई के विरुद्ध उन्नीस सौ चौरानवे में टिहरी के भिलंगना क्षेत्र में कौन सा आंदोलन चलाया गया था? तो वृक्षों की कटाई के विरुद्ध में उन्नीस सौ चौरानवे में चलाया गया रक्षा सूत्र आंदोलन। ठीक है, सीधा प्रश्न बनता है कि रक्षा सूत्र आंदोलन कहाँ चलाया गया? ये टिहरी के भिलंगना क्षेत्र में चलाया गया। और किसके द्वारा चलाया गया, इसके प्रतिपादक कौन थे? तो सुरेश भाई के द्वारा ये चलाया गया था। अगला है, गढ़वाल क्षेत्र में उन्नीस सौ छियानवे में मैती आंदोलन का सूत्रपात, मैती आंदोलन का सूत्रपात किसने किया? तो मैत्री आंदोलन का सूत्रपात किया था कल्याण सिंह रावत मैती ने। ठीक है, कब किया? उन्नीस सौ छियानवे में चमोली का जो ग्वालदम इंटर कॉलेज है वहां से इन्होंने इस आंदोलन की शुरुआत की थी। अगला है, मिश्रित वन खेती मॉडल किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो मिश्रित वन खेती मॉडल इसको जगत सिंह चौधरी जंगली के द्वारा तैयार किया गया। प्रश्न बनता है ये कौन से जनपद से जुड़े हैं? तो इनका संबंध रुद्रप्रयाग से है। वृक्ष मानव किसे कहा जाता है? तो उत्तराखंड का वृक्ष मानव विश्वेश्वर दत्त सकलानी को कहा जाता है। इनके द्वारा जो हमारे पर्वत, पर्वत हैं, पहाड़ हैं, जहाँ पे वृक्ष ज़्यादा नहीं है, ये वहाँ पे पर्वत जो पौधरोपण है, वृक्षारोपण है, वो करते हैं। ठीक है, ये कार्य ये 1949 से करते हैं। ठीक है, अगला है, राज्य में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? तो उत्तराखंड के अंदर वर्तमान में छह नेशनल पार्क हैं। कौन-कौन से हैं? तो Corbett national park, Govind national park, Gangotri, Rajaji, फूलों की घाटी और नंदा देवी। ये छह नेशनल पार्क अभी वर्तमान में उत्तराखंड में स्थित हैं। वन्यजीव विहार की बात करें तो सात वन्यजीव विहार हैं। संरक्षण आरक्षित क्षेत्रों की बात करें तो चार आरक्षण क्षेत्र यहाँ पे स्थित हैं। अगला है, राज्य का प्रथम चिड़ियाघर कौन सा है? तो राज्य का पहला चिड़ियाघर था आपका देहरादून चिड़ियाघर, जो कि 2016 में इसको बनाया गया। देहरादून चिड़ियाघर की जगह पहले क्या था? तो देहरादून चिड़ियाघर की जगह पहले इसका जो नाम था या पहले इसके स्थान पर मालसी डियर पार्क था। 2016 में इसको चिड़ियाघर का दर्जा दे दिया गया। राज्य का दूसरा चिड़ियाघर कहाँ बनेगा? तो देखिए, पहला चिड़ियाघर तो देहरादून में है, दूसरा चिड़ियाघर आपके हल्द्वानी में प्रस्तावित है, हल्द्वानी में बनेगा और यह एक प्रकार का कार्बन न्यूट्रल चिड़ियाघर होगा और इस प्रकार का ये भारत के अंदर पहला जो चिड़ियाघर है वो होगा। ठीक है, अगला है, गोविंद वल्लभ पंत राजकीय प्राणी उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपके नैनीताल में। राज्य का प्रथम वन्यजीव संरक्षण केंद्र कौन सा था? तो राज्य का जो पहला वन्यजीव संरक्षण केंद्र की अगर हम बात करें तो वो था आपका मोतीचूर वन्यजीव अभ्यारण्य, वो मोतीचूर वन्यजीव विहार, जिसकी स्थापना 1935 में की गई थी।
एशिया के प्रथम राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब की गई? तो जो एशिया का पहला राष्ट्रीय उद्यान था वो था आपका कॉर्बेट नेशनल पार्क। इसकी स्थापना 1936 में की गई थी। देखिए 1936 में जब इसकी स्थापना की गई, एशिया का ये पहला नेशनल पार्क था और इसका नाम था उस समय हेली नेशनल पार्क। ठीक है, नाम क्या था? हेली नेशनल पार्क इसका नाम था। आज़ादी के बाद इसका नाम परिवर्तित करके कर दिया गया रामगंगा नेशनल पार्क और उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम कर दिया गया वर्तमान नाम जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। तो आपको पूछा जाएगा जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का नामकरण कब रखा गया था? ये नाम रखा गया, इसका नाम जिम कॉर्बेट के नाम पर उन्नीस सौ सत्तावन में रखा गया था। अगला है जिम कॉर्बेट उद्यान का विस्तार कौन से जनपद में है? तो देखिए जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क आपके दो जिलों में फैला है, पौड़ी और नैनीताल में ये फैला है। पाटली दून किस राष्ट्रीय उद्यान के मध्य में बहता है? तो पाटली दून जो है ये आपके जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क के मध्य में स्थित है। ठीक है, किस राष्ट्रीय उद्यान के मध्य से होकर कोसी और ढेला नदियां बहती हैं? तो ये नदियां आपके जिम कॉर्बेट के मध्य से ही बहती हैं। किस राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक पर्यटक आते हैं? तो सबसे ज़्यादा पर्यटकों वाला अगर हम राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो वो हमारा कॉर्बेट नेशनल पार्क है। देश में बाघों के घनत्व के मामले में प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? ठीक है, यानी कि बाघों के घनत्व की बात हो रही है, कम क्षेत्र में ज़्यादा बाघ कौन से जनपद, कौन से नेशनल पार्क में है पूरे भारत की? तो बात करते हैं जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क की। ठीक है, यानी कि घनत्व के मामले में सबसे पहले नंबर पे कौन सा नेशनल पार्क है? वो है आपका जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। और उत्तराखंड के अंदर सबसे ज़्यादा बाघ भी इसी नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। कॉर्बेट को प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत कब शामिल किया गया? तो देखिए जो कॉर्बेट नेशनल पार्क है इसमें प्रोजेक्ट टाइगर इस यहीं से इसकी शुरुआत होती है और 1973 में इसकी शुरुआत की जाती है। ठीक है, यानी कि जो ये प्रोजेक्ट टाइगर था इसको सबसे पहले कॉर्बेट नेशनल पार्क में ही लॉन्च किया गया था। ठीक है, 1973 में। अगला प्रश्न है राजाजी राष्ट्रीय उद्यान को प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत कब शामिल किया गया? तो यह आया 2015 में। यानी कि उत्तराखंड का पहला टाइगर रिजर्व अगर पूछेगा तो वह है जिम कॉर्बेट, दूसरा पूछेगा तो राजाजी। ठीक है, इसको 2015 में लाया गया। प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत शामिल उद्यानों में बाघों की गणना होती है, इसको मैं कर देना। तो जो प्रोजेक्ट टाइगर, जो भी नेशनल पार्क आपके प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत आते हैं वहां पे बाघों की गणना हर साल की जाती है। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो फूलों की घाटी जो ये राष्ट्रीय उद्यान है आपका, यह चमोली में नर और गंधमादन पर्वतों के मध्य में स्थित है। फूलों की घाटी में कौन सी नदी बहती है? तो फूलों की घाटी में पुष्पावती नदी बहती है।
अगला प्रश्न है, फ्रैंक स्माइथ फूलों की घाटी से कितने पुष्पों के बीज अपने देश ले गए थे? देखिए, फ्रैंक स्माइथ ने, मैंने आपको बताया, इसके ऊपर एक किताब लिखी थी वैली ऑफ फ्लावर्स, और उस किताब में उन्होंने वर्णन किया कि यहाँ पर लगभग ढाई हज़ार से ज़्यादा पुष्प या वनस्पतियाँ मिला के, ठीक है, पुष्प और वनस्पतियाँ दोनों मिलाकर ढाई हज़ार से ज़्यादा किस्में यहाँ पर पाई जाती हैं इस फूलों की घाटी में। इनमें से लगभग ढाई सौ प्रकार के जो किस्में थी वो अपने साथ लेकर चले गए थे, ठीक है। अगला प्रश्न है, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब की गई थी? तो नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना 1982 में की गई थी, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए, एक क्वेश्चन मैंने आपको पूछा था ऊपर कि अंग्रेजों ने पहली बार लीसा कारखाना कहाँ पे लगाया था? सही आंसर है भोवाली में लगाया था, ठीक है। भोवाली नैनीताल में उन्होंने पहली बार लीसा कारखाना लगाया था। और लीसा टीपना या लीसा टिपान जो था, यानी कि चीड़ के वृक्ष से लीसा निकालने का कार्य सबसे पहले ये कब शुरू हुआ था? तो ये शुरू हुआ था 1890 में, ठीक है। तो दोनों आंसर मैंने आपको बता दिए, जिसने भी नीचे कमेंट किया है अपने आंसर वो मैच कर लें, अगर सही है तो ठीक है, और अगर करेक्ट, अगर आपका गलत है तो आप इसको याद जरूर रखें, ठीक है। तो ये आपका आंसर था आज के क्वेश्चन का। चलिए अगला क्वेश्चन, 1980 में स्थापित गोविंद राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? देखिए, गोविंद राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो इसकी स्थापना 1980 में होती है और ये आपके उत्तरकाशी जनपद में स्थित है, ठीक है। और उत्तरकाशी में ही 1989 में गंगोत्री नेशनल पार्क की स्थापना भी होती है और ये जो गंगोत्री नेशनल पार्क है ये उत्तराखंड का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। उन्नीस सौ तिरासी में स्थापित राष्ट्रीय राजाजी राष्ट्रीय उद्यान का विस्तार है। तो देखिए, उन्नीस सौ तिरासी में स्थापित किया गया था राजाजी राष्ट्रीय उद्यान। ये आपके तीन जिलों में फैला है, पौड़ी, देहरादून और हरिद्वार में ये फैला है। अगर हेडक्वार्टर की बात करें तो राजाजी नेशनल पार्क का हेडक्वार्टर देहरादून में स्थित है, ठीक है। इसका नाम राजाजी किसके नाम पर पड़ा, पेपर में पूछा जा चुका है। तो स्वतंत्र भारत के जो प्रथम गवर्नर जनरल थे, प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल जिनका नाम था चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, उन्हीं के नाम पर इसका नाम राजाजी रखा गया है। सर्वाधिक हाथी व बारहसिंगों वाला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो सबसे ज्यादा हाथी और बारहसिंगा कहाँ पाए जाते हैं? ये आपके राजाजी नेशनल पार्क में पाए जाते हैं, ठीक है। और अगर हम कस्तूरी मृगों की बात करें कि सबसे ज़्यादा कस्तूरी मृग कहाँ पाए जाते हैं, कौन से वन्यजीव विहार में पाए जाते हैं, तो वो आपके आस्कोट वन्यजीव विहार में पाए जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा कस्तूरी मृग फूलों की घाटी में भी पाए जाते हैं, लेकिन सर्वाधिक पूछेगा तो आस्कोट जो वन्यजीव विहार है वहां पे। नेक्स्ट है आपका सबसे पुराना और सबसे नया राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो देखिए, सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान आपका कॉर्बेट नेशनल पार्क है, 1936 में इसकी स्थापना होती है। और सबसे नया नेशनल पार्क है गंगोत्री नेशनल पार्क, 1989 में इसकी स्थापना होती है, ठीक है। गंगोत्री नेशनल पार्क उत्तराखंड का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है, जिसका क्षेत्रफल लगभग दो हज़ार तीन सौ वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। और कॉर्बेट नेशनल पार्क भी फेमस है, तो इसका भी एरिया आपको याद करना है, 520 वर्ग किलोमीटर लगभग इसका ये क्षेत्रफल है, ठीक है। और राजा जी का भी याद कर लेना, राजा जी का लगभग 820 के करीब है। नेक्स्ट है सबसे बड़ा और सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो सबसे बड़ा है गंगोत्री, क्षेत्रफल मैंने अभी आपको बताया 2390, और सबसे छोटा है फूलों की घाटी और इसका क्षेत्रफल है लगभग 87.5 वर्ग किलोमीटर, ठीक है। अगला है सबसे पुराना और सबसे नया वन्यजीव विहार कौन सा है? तो सबसे पुराना वन्यजीव विहार आपका गोविंद वन्यजीव विहार है, इसकी स्थापना 1955 में की जाती है उत्तरकाशी जनपद में। और सबसे नया वन्यजीव विहार की बात करें तो ये नंदौर वन्यजीव विहार है, जिसकी स्थापना 2012 में होती है और ये नैनीताल में स्थित है। अगला प्रश्न है और आज का अंतिम प्रश्न है, सर्वाधिक कस्तूरी मृग वाला वन्यजीव विहार कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा कस्तूरी मृग आपके आस्कोट वन्यजीव विहार में पाई जाती है और यह पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। देखिए, अगर कस्तूरी मृग वाला राष्ट्रीय उद्यान पूछा जाएगा, आप फूलों की घाटी को टिक करें, और अगर वन्यजीव विहार पूछा जाएगा तो आप आस्कोट वन्यजीव विहार पे टिक करें, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा उत्तराखंड परीक्षा वाणी रिवीजन सीरीज़ का पार्ट छः था। छः पार्ट में हमने 600 क्वेश्चंस को यहाँ पे कवर कर दिया। आने वाले दिनों में और भी ज़्यादा इसके पार्ट्स आएंगे, जल्दी ही इस सीरीज़ को कवर करके और फिर दोबारा से हम और जो हमारा अदर रिवीजन है उसको कवर करेंगे, क्योंकि एग्जाम नज़दीक आ रहे हैं और रिवीजन ही दिलाएगा सिलेक्शन। ये हमारी अभी जो करंट मोटिव है, इसी के ऊपर हम हमारी जो अदर सीरीज़ है उनको चला रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें और साथ ही कम से कम एक दिन में एक बार आप अपने फेसबुक पर, अपने व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे आप वीडियो का लिंक शेयर ज़रूर करें। Thank you friends.